नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल The Trade Bull Official में दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि कल बैंक निफ्टी 16 मार्च को कहां पे कामकाज कर सकता है आपके कॉल पुट के क्या टागेट रहेंगे मार्केट ने अपने लिए सपोर्ट और रिसिस्टेंस कहां पे क्रेट की हुई है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मार्केट ने आज हमें एक गैप अप उपनिंग दी एकस्पेक्टेट था मुझे कि मार्केट जो है आज यहां पर हमें कहीं गैप डाउन ओपनिंग दिखा सकती है 100-800 पॉइंट की लेकिन यहां पर मार्केट ने उल्टाई कर दिया एक अल्मोस्ट 100 पॉइंट सब गैप अप हुआ और ऑपन होते ही मार्केट ने विटनेस किया एक यहां पर सेलिंग जैसे ही मार्केट इस लेबल पर आयì वापिस से मार्केट के अंदर एक यहां इक पैटर्न बना यह W का पैटरन लग रहा था कि हो सकता है मार्केट यहां से बुलिश हो जाएगी लेकिन ऐसा हुआ नहीं और मार्केट नहीं यहां पर वापिस से 35-650 के बाद रिवर्सल ले लिया और उसके बाद दोस्तों 11 मजे के बाद तकरीबन 12 मजे तक मार्केट यहां पर साइड़ व अंबर बैक निफ्टी ने अगर आप ध्यान से देखेंगे एक यहां पर head and shoulder pattern बनाया था मैं आपको बनाकर रिखाता हूं यहां मुझे लगता है मिरसे miss हो गया वीडियो में मैंने बताया था कि यह मुझे head and shoulder pattern लग रहा है और अगर आप ध्यान से देखेंगे यह एक head and shoulder pattern था तो दोस्तों जब भी ऐसा कभी head and shoulder pattern बने समझ जाईएगा market यहां पर अच्छा एक momentum देखने वाली है एक यहां पर fall witness हो सकती है और वैसा ही हुआ थोड़े थोड़े jerks के बाद market ने अपना जो दिन का एक low लगा दिया तकरीबन 34,706 पर यह low लगा तकरीबन 2 बज़ कर 30 मिनट के आसपास लोग यहां पर बोल रहे थे live stream पर हो सकता है market और नीचे लगे मैंने उसी time पर पताया कि यहां से reversal एक possibility लग रही है और ठीक धाई बज़े टू 30 पर market ने यहां पर एक reversal लिया और हमें वापिस 35,200 का level वापिस दिखा दिया इसके बाद जैसे ही इस level को touch किया market ने वापिस से sideways हो गई market और फिर से premium decay यहां पर market ने करने शुरू कर दिये अब दोस्तों कल के लिए कल के लिए अब आपको क्या करना है यह एक आपको बहुत important strategy बनानी होगी तो चलिए इसके बारे में भी discuss करते हैं तो दोस्तों आपने कल call की position में तभी बैठना है जब market आपको 35,217 या 220 इस level को जैसे ही market cross करेगी तभी यहां पर एक call की position में बैठेंगे यह एक strong resistance market की बनी होई है तो यहां पर मैं mention करके आपको बता रहा हूँ कि call position in bank nifty अगर आपको 35,220 की उपर market निकलती हुई नजर आए तो उससे पहले गलती से भी call की position में आपने नहीं बैठना और जो आपके targets रहेंगे वो भी discuss कर लेते हैं तो आपके जो targets रहने वाले हैं पहला target आपका रहेगा 35,350 और दूसरा target 35,425 यह दो targets आपको मैं देखे जा रहा हूँ अगर आपको 35,220 नजर आता हो उपरिंग में तो यह पहला target रहेगा तकरीवन 35,350 के आसपास यहाँ पे और दूसरा target आपका रहेगा 35,425 के आसपास और आपको put की position में तभी बैठना है दोस्तों सिर्फ कल जब market आपको 34,700 का level ब्रेक करती हुई दिखाए यह बहुत strong support है इससे पहले गलती से भी आपने put की position नहीं लेनी तो यहाँ पे यह भी मैं mention कर रहा हूँ कि आपको put की position में तब बैठना है जब market आपको 34,700 का level ब्रेक करते हुए नजर आए इससे पहले put में मत बैठियेगा अधरवाइस भारी loss करवा सकते हो कल so targets में mention कर देता हूँ put की position के लिए भी कि क्या targets रहने वाले हैं कल आपके put के लिए तो पहला target आपका रहेगा अगर 35,700 ब्रेक करता है तो 35,550 sorry 34,550 और 34,475 यह दो target आप easily bet सकते हो back nifty में अगर आपको market यहाँ से रीचे जाते भी नजर आए तो यहाँ से मैं यह भी mark करन आपके सामने इन levels को तो इसको आप ध्यान से देख सकते हो तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो please like का button जरूर प्रेस करिएगा आपने अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लीजिए comments में mention करिए आपको वीडियो कैसी लगी आपके कोई question है तो आप उ सकते हैं तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते थांक्यू बाबाई